नमस्कार, गॉस्पेल ट्रूथ में आपका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं जो नवरात्र शुरू हो रही है 25 मार्च से। देखिए, हम लोगों के यहाँ चार नवरात्र होती हैं। तो जो सबसे पहली नवरात्र होती है चैत्र नवरात्र, वो करीब मार्च अप्रैल में पड़ती है। इसको कुछ लोग वसंती वसंत नवरात्र भी बोलते हैं। दूसरी नवरात्र जो है वो आषाढ़ वाली नवरात्र बोलते हैं, नवरात्रि। कुछ लोग उसको गुप्ता नवरात्रि, कुछ लोग गायत्री नवरात्रि, कुछ लोग उसको शाकंभरी नवरात्रि भी बोलते हैं। ये आषाढ़ महीने के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से शुरू होती है, मतलब पहले दिन से। तीसरा सितंबर अक्टूबर के करीब शारदीय नवरात्र होती है, जिसको सामान्य रूप से हम और आप दुर्गा पूजा और उसी समय उसके बाद दशहरा होता है वैसे जानते हैं। जो चौथी नवरात्र है वो दिसंबर जनवरी में माघ नवरात्र के नाम से जाना जाता है। ये नवरात्र पौष की नवरात्रि भी बोली ली जाती है और ये पौष पौष महीने के शुक्ल पक्ष के प्रतिपदा नहीं, अष्टमी को शुरू होके पूर्णिमा को खत्म होती है। तो ये तो हो गई चार नवरात्र की बात। ये वाली नवरात्र को चैत्र नवरात्र बोला जाता है और ये चैत्र महीने के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से शुरू होती है। ये हिंदुओं का first day of Hindu calendar भी है। महाराष्ट्र में इसको गुड़ी पड़वा, जम्मू कश्मीर में इसको नवरेह और कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में के कई भागों में इसको उगाड़ी के नाम, डी के नाम से भी इसको मनाया जाता है। मौसम बदलता है, पहले दुर्गा शक्ति की पूजा होती है और नवे दिन रामनवमी के रूप में रामचंद्र जी के जन्म को का उत्सव मनाया जाता है। रामचंद्र जी के साथ साथ हनुमान जी की भी उस दिन पूजा होती है। अब थोड़ा ये समझ लें कि हम लोगों का ये चैत्र नवरात्र की क्या क्या विशेषताएं हैं। देखिए, हमारे जितने महीने हैं, हिंदी महीने हैं, वो सूर्य, चंद्र और ग्रह नक्षत्रों पर आधारित हिंदू महीनों के नाम हैं। जैसे चित्रा नक्षत्र है तो चित्रा नक्षत्र के ऊपर ही चैत्र महीना है। विशाखा नक्षत्र है तो वैशाख है। ज्येष्ठा है तो ज्येष्ठ महीना है। उत्तराषाढ़ा है तो आषाढ़ है और श्रवण नक्षत्र है तो श्रावण मास है। ये तो मैंने आपको महीने की बात बताई। तो जो चित्रा नक्षत्र पे आधारित महीना है, चैत्र महीना, वो वो इस समय शुरू हो रहा है। ब्रह्म पुराण के अनुसार चैत्र महीने की जो प्रतिपदा होती है शुक्ल पक्ष की, उस दिन ब्रह्मा जी ने सृष्टि की रचना की थी। तो एक तरह से वो सृष्टि का पहला दिन था और इसी के ऊपर हिंदू धर्म के अनुसार विक्रम संवत सम्राट विक्रमादित्य ने नए वर्ष शुरू किया था और इस बार 25 मार्च को 2077 विक्रम संवत शुरू हो रहा है।
मोटे तौर से जो हम सब लोग जॉर्जियन कैलेंडर जो बोलते हैं, जो अंग्रेजी महीना है जिसके अनुसार 2020 चल रहा है, इससे करीब सत्तावन वर्ष आगे विक्रम संवत चलता है। तो इसमें सत्तावन वर्ष जोड़ जोड़ लीजिए तो 2077 हो रहा है। मैं चलते चलते एक बात और आपको बता दूं कि देखिए, हमारे यहाँ सारी चीज़ें सूर्य और चंद्रमा पे ही निर्धारित हैं, सारी तिथियां, सारे महीने, सारे पर्व। और एक चीज हरदम जान लीजिए कि सूर्य ग्रहण हरदम अमावस्या को पड़ेगा और चंद्र ग्रहण हरदम पूर्णिमा को पड़ेगा। अब इसके पीछे एक जो कहानी है वो भी मैं आपको बता दूं। ये राजा सुदर्शन जो थे, ये उनकी कहानी है। उन्होंने ने तपस्या की और फिर राज उन्होंने दूसरे राजा युद्धजीत पर विजय प्राप्त की। ये विजय प्राप्त करने में शक्ति ने उनकी मदद की थी और फिर ये अपनी पत्नी और ससुर के साथ इन्होंने देवी की आराधना की। देवी प्रसन्न हुई और देवी ने प्रसन्न होकर इनसे कहा कि तुम आठ दिन नौ दिन तक मेरी हवन करो, मेरी पूजा करो। और उन्हीं के आदेश के अनुसार इन्होंने देवी की पूजा की। अब चूंकि राजा सुदर्शन के ही वंशज राम और लक्ष्मण थे, उन्होंने भी इसी परंपरा को आगे कायम रखा और राम चंद्र जी भी वो हवन और पूजा किए। और ऐसा माना जाता है कि सीता जी को पुनः जब इन्होंने प्राप्त किया तो उसमें जो देवी की और जो शक्ति की उपासना की थी उसका एक बड़ा महत्व था। एक कहानी और भी है। एक कहानी यह है कि पार्वती माँ ने शिव भगवान की तपस्या की और उसके बाद इनके शिव से जब विवाह हो गया तो चूंकि तपस्या इतनी घनघोर और इतनी कठिन थी कि उससे इनका शरीर काला पड़ गया था। तो शिव ने मजाक में जब इनके विवाह के बाद इनको काली बोल दिया तो ये बात उनको मतलब खराब लगी और फिर ये तपस्या करने चली गई। जब ये तपस कैलाश छोड़कर ये फिर तपस्या कर रही थी तो एक भूखा शेर आके बैठ गया कि भाई ये तपस्या पूरी कर लें तो वो इनको खा जाए। तो, तो पार्वती की तपस्या पूरी हुई, शिव भगवान प्रसन्न हुए और उन्होंने इनको गौर वर्ण का होने का आशीर्वाद दिया और तभी से गोरी, गोरी भी हो गई। आ, फिर ऐसी कहानी है कि ये जब गोरी हो गई उसके बाद ये गंगा स्नान के लिए गई, गंगा स्नान करके निकली तो फिर ये सावली देवी कौशिकी हो गई थी। और उसी समय इन्होंने जब सिंह को देखा जो इनको इतने वर्ष तक उसी जैसे ये तपस्या पे बैठी थी वो भी एकाग्र होकर वहीं बैठा हुआ था, तो इन्होंने उसको भी ये माना कि ये भी एक तरह से मेरी पूजा अर्चना कर रहा था, मेरी तपस्या कर रहा था, मेरे ऊपर ध्यान लगा रहा था। तब से उन्होंने उस सिंह को अपना वाहन बना लिया। तो देवी का वाहन सिंह भी है और वृक्ष भी है, तो ये दोनों लोग देवी के वाहन के रूप में पूजे जाते हैं।
2077 विक्रम संवत 25 मार्च को शुरू हो रहा है। नवरात्र का व्रत रहिए। और इस समय जब पूरी दुनिया में कोरोना का कहर छाया हुआ है तो नवरात्र में भगवान का ध्यान करिए और ईश्वर से प्रार्थना करिए कि सारी जगह सुख और समृद्धि हो। धन्यवाद।